हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मा रोक्स यूटूब चैनल, फार्मा रोक्स के यूटूब एजूकेसनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे एजित्रोमाईसिन टेबलेट्स के बारे में तो हम करने वाले हैं उसके डिटेल फार्माकोलोजिकल स्टडी और जानेंगे उसके बेजिक यूश के बारे में उसके साइड इफेक्स वगेरा क्या होता है और किस तरह से ये मेडिकेसन अपना काम करता है उसके कॉंट्रा इंडिकेसन और वर्निंग्स को भी हम सिखेंगे य ये वीडियो लेक्चर के अंदर डिटेल में एक्सपर्ट लेक्चर वायमर सर असिस्टम प्रोफेसर एंड फाउंडर ऑफार्मारॉक्स थेंक्यू फर बी इन 2 लेक्ट फेमिली ऑफार्मारॉक्स अपडेटेड रही है फार्मा नोलेज के साथ एक्सेस कर ये स्टडी मेट सिरीज वीडियो लेक्चर फार्मा रॉक्स के अप उपर तो अगर आपके पास एंड्रोइड फॉन है तो Android प्रोफे एंडुज कर सकते है गूगल प्ले प्ले स्टार पर से आइफन यूजर है तो ये number of bacterial infection को treat करनी के लिए use किया जाता है तो ये था उसका main basic concept की Agithromycin जो है वो antibiotic है और अलग-अलग bacterial infections जैसे की आपको middle year के अंदर infection होता है strep throat होता है या फिर sore throat की जिसको हम कहते है throat infection होना pneumonia के अंदर ये use किया जाता है travelers diarrhea और intestinal infections जैसे bacterial infections को treat करने के लिए ये agithromycin के tablets को हम use करते है तो agithromycin का आपने concept समझ लिया कि ये antibiotic है और macrolide class का antibiotic medicine से उसके basic use समझे तो सबसे पहले जो उसका हम basic use समझे तो जो अलग-अलग respiratory related infection होते है उसको treat करने के लिए agithromycin जो है वो widely use किया जाते है कि जो bacterial infections के करन समझो कि raspitated wreck के अंदर damage होता है raspitated wreck infect होता है तो उसके इलाज में agithromycin जो है वो widely use किया जाता है दूसरा हम देखे तो streptococcal जो बैक्टेरिया होते है इनके infections के करन जो pharyngitis होता है tonsillitis होता है and mastoiditis वगेरा जो होते हैं उसके इलाज में भी use करने मतलब कि जो tonsill का inflammation होता है pharyngs के अंदर inflammation होता है और specially हम कहें जो throat के अंदर oral cavity के अंदर जो कई बार जो infection होते हैं और वो आगे जाके pharyngs तक पहुचता है आपके tonsils तक पहुचती है और वहाँ पे susan और inflammation वगेरा होती है तो उसके इलाज में भी agithromycin को prescribe किया जाता है फिर जो diphtheria जो होता है फिर जो pertuses की जिसको हम कहते है whooping cough फिर titanus तो ये सब diseases के अंदर भी agithromycin को यूज किया जाता है उनके इलाज में फिर जो sexually transmitted disease जैसे के syphilis and gonorrhea की जिसको हम STI भी कहते हैं के sexually transmitted infection या फिर diseases तो उनके treatment में भी यूज किया जाता है ये leptospirosis के अंदर फिर reduce the infection in COVID-19 patients कि जो coronavirus के जो patients है उनके अंदर जो infection के intensity को कम करने के लिए उसको reduce करने के लिए बिकोज यहाँ पर हमें पता है कि COVID-19 के patients के अंदर भी ज़्यादा तर respirated rag का infection सबसे ज़्यादा होता है कि बले वो virus के करन होता है बट वहाँ पर main जो कोई चीज अफेक्ट होती है तो that is respirated rag तो agithromycin की जो pharmacological action ये हमारे respirated rag पर काफी अच्छी है infection कम करने में help करता है तो agithromycin जो है COVID-19 के patients को भी दिया जाता है तो reduce the infection फिर समझेतर जो typhed fever होता है उसमें भी agithromycin यूज किया जाता है और जो pneumonia की हम condition कहते है और ऐसा pneumonia की जो mycoplasma के कारण जो होता है कि mycoplasma जो bacteria बगिरा होते है उनके infection के करण जिनको और typical pneumonia होता है उसके इलाज में भी agithromycin यूज किया जाता है अब समझते उसकी mechanism में लगे किस तरह से ये agithromycin काम करता है तो किसी भी bacteria को अपने survival के लिए जरूरी है protein synthesis करना तो agithromycin क्या करता है किसी भी bacteria के अंदर ये protein synthesis की process को कर देता है inhibit जिसके करण जो भी bacteria होते है उनका आगे जाके proper ribosomal translocation नहीं होता और ये process ना होने के करन उनके अंदर जो protein synthesis का जो process होता है वो inhibit हो जाता है दूसरे वर्ड में समझे तो ये medications जो है वो 50S sub unit जो होते है ribosoms के वहाँ पे bind होके उनकी जो effect है वो reduce करता है जैसे कि chloramphenicol और clindamycin जैसे medicines के effect होते है कि जो 50S sub unit के साथ bind होके अपने pharmacological action देते है और 50S sub unit से जो bind हो जाता है ये medicine तो क्या होता है कि जो ribosomal translocation होता है protein synthesis process के लिए तो ये process जो है वो completely inhibit हो जाता है ये stop हो जाते है जिसके करन bacteria का protein synthesis नहीं होता और बीना protein के किसी भी bacteria आगे जाके survive नहीं कर पाता और इनकी जो है वो death होती जाती है so इस तरह से किसी भी infection को काम करने के लिए ये agithromycin अपना काम करता है अब समझना जरूरी है उसके daily doses के बारे में तो समझे कि आप 250 mg वाला tablet यूज़ करते है तो 250 mg टैबलेट आपको तिन दिन तक लेनी होती है BD BD मतलब की दिन में दो बर so daily two tablets of 250 mg आपको लेनी रहेगी कि जब आप 250 mg वाला tablet यूज़ करें मतलब कि एक tablet जो है वो आप समझे कि after noon में लेते है proper खाना खाने के बाद तो दूसरी टैबलेट जो है वो आप night में लिज़े इसी कारण देखो या पे जो आप container देख रहे है उसका तो उसमें भी total 6 टैबलेट दे हुई है कि ये दो टैबलेट है वो day 1 के लिए है उसी तरह से ये वाली जो दो टैबलेट से second day के लिए और ये तिसरी दो टैबलेट जो है वो day 3 के लिए इस तरह से दिन में दो टैबलेट लेनी होती है कि जब उसकी strength होती है 250 mg और ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन तक ही लेना चाहिए तीन दिन से ज़्यादा लेने से उसके इस dangerous side effects अगर आपको हो सकते है तो ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन लेने से ही जो भी आपका infection है वो cure हो जाता है फिर बात करें 500 mg वाली टैबलेट की तो जो 500 mg का टैबलेट होता है अजितरो मैसिन उसको आपको एक ही लेना है OD लेना होता है for 3 days जैसे से लिए देखो यहाँ पे container में भी 3 ही टैबलेट है कि यह पहला टैबलेट यह दूसरा और यह तीसरा तीन टैबलेट यहाँ पे दिये जाते है और patient जो है वो डैल्ली 1 टैबलेट लेते है 500 mg का तो इस तरह से उसका डैल्ली डोस तयार होता है में कम सुनाई देता है ऐसे side effects produce होते है कि अगर कोई person काफी लंबे समय तक agytheromycin यूस करता है और उनको excessive dose के अंदर या फिर overdose के अंदर आप यूस करते है तो यह hearing loss वाले side effect जो है वो डैवलफ होती है फिर बात देख करें तो कुछ लोगों को hypersensitivity reactions बे देखने को मिलती है उनके body के उपर फिर vomiting जैसा हो सकता है nausea feel हो सकता है abdominal pain हो सकता है persons को and कुछ cases के अंदर diarrhea हो सकता है कि अगर आप 500 mg वाला tablet यूस करते हैं तो कई बार diarrhea जैसे condition भी feel होती है यह agytheromycin के tablets के करन तो समझों कि आपको 500 mg के tablet से कुछ side effects develop होती है तो आप उसके option में 250 mg वाला tablet भी use कर सकते है तो यह थे उसके side effects अब जानते हैं उसके contraindications के कौन से लोगों को agytheromycin यूज नहीं करनी तो सबसे पहले ऐसे persons के जिनको diarrhea हुआ है but diarrhea होने का reason Clostridium difficile bacteria है तो अगर यह bacteria के infection के करन डायरिया हुआ है आपको तो agytheromycin यूज ना करे because agytheromycin की यह bacteria उपर कोई भी effect नहीं रहती दूसरा अगर आपके body के अंदर magnesium की amount काफी कम है low amount of magnesium in your blood उसी तरह से potassium भी आपके blood के अंदर काफी कम है तो भी agytheromycin यूज ना करे myasthenia gravis की condition है की इस तरह से यह normal person है without myasthenia gravis और यह diagram के अंदर जो आप person देख रहे है with myasthenia gravis के जिसके अंदर ice का जो portion है cheeks का portion है lips के आसपास के portion वगेरा पे swelling as well as damages वगेरा देखने को मिलते है skin तो ऐसे patients जो है वो agytheromycin को यूज ना करे फिर समझते है की जिनको skeletal muscles related disorder है उनको भी agytheromycin यूज नहीं करनी है already hearing loss के जो patient होते हैं कि जैसे हमने देखा की hearing impairment हो सकता है agytheromycin के कारण तो already जिनको कम सुनाई देता है तो वो लोग agytheromycin को use ना करे फिर torsure the point ऐसे medical condition की जिसके अंदर abnormal heart rhythm होते है की जैसे torsure the point वाले persons का आप ECG वगेरा देखोगे electrocardiogram तो इस तरह से आपको abnormal ECG जो है वो देखने को मिलेगा कि जिनके heart rhythm जो है वो काफी abnormal होते हैं कई बार hearts bits काफी कम होते है तो ऐसे लोगों को भी agytheromycin को use नहीं करनी तो यह था हमारा special lecture agytheromycin के बारे में thank you for getting this lecture thank you for watching join कर सकते है whatsapp group access कर सकते है study material test series and video lectures pharma rocks के अप उपर android user है तो android app डाउनलोड करे iphone user है तो app store से डाउनलोड करे links आपको description box के अंदर मिल जाएगी good luck and all the best